26 जून को लखनों में हुए यूअक कॉंग्रेस के कारेकरताओं और नेताओं पर लाठी चार्ज के विरोध में बुदुवार को नगन निकम परीसर में जिला अद्यक्ष महानगर कॉंग्रेस कमीटी अरुन कुमार अगरेरी के नेतरियत में सरकार के खिलाब बिरोध परदर्शन किया परदर्शन में कॉंग्रेस बिधान मंडल के नेता अजे कुमार लल्लू, राजू सिंग, दिलिप जैसवाल, मारकंडे सिंग सहित भारी संख्या में कॉंग्रेसी उपस्तित रहे इस संबन्द में गोरको न्यू सन्वादाता से बात करते हुए जिला अद्यक्ष अरुन कुमार अगरेरी ने कहा आज का ये परदर्शन जिला परदर्शासन के माध्यम से महा महिम राजपाल उत्तर परदेश परदर्शन के द्वारा महा महिम राजपाल उत्तर परदेश से हम लोग ये मांग करते हैं को कल पूर्द निर्धारित कारकरम के अंतरगत इवा कांगरेस के द्वारा भारत बचाओ दिवस कारकरम के तहत लखनों के अंदर विधान सभा घहराओ का एक रैली किया जा रहा था सांत्पूरुवक धंग से जिसमें तमाम हमारे युवा कांगरेस के साथ ही उसके साथ तमाम फ्रंटल के लोग हमारे विधान मंदल दल के नेता स्री अजय कुमार लल्लू जी के निर्थत में तमाम पूर विधायक और तमान विधायक तमाम लोग ऐसे लोग सामिल थे और इन लोग के उपर एक सुन्योजित तरीके से जब ये विधान थभा की ओर बढ़ रहे थे सुन्योजित तरीके से इनके उपर बर-बर लाठी चार्ज किया गया जिसमें विधान मंडल के दल के नेता माननी अजय कुमार लल्लू जी सहित सायकोडों की संख्या में युवा कांगरेस के कारकरता घायल हुए है जो निश्चित रूप से एक हिंदुस्तान जैसे जो दुनिया का सबसे बढ़ा लोगतांत्रिक देश है उस देश के लिए एक सुब संकेत नहीं है को जब लोग विभिन मांगों को जो अपने जनतकारों को लेके एक परदर्सन सान्थ पूरवक धंग से परदर्सन करने का काम कर रहे हो और ये सरकार के इसारे पर पुलिस के लोग उन पर बरबर एक अपराधी के तरह लाठी चार्ज कर रहे है तो निश्चित रूप से ऐसे लाठी चार्ज से ऐसे दमनकारी नीतियों से हम लोग पीछे हटने वाले नहीं है हम लोग का इतिहास ही ऐसे त्याग थंगर्स और बल्दानों के निउपर खड़ा है को इनकी दमनकारी नीतियां इनके सत्ता से उखाल फेकने के साथ जब तक हम लोग नहीं कर लेंगे तब तक हम लोग चैन से नहीं बैटेंगे